क्या Odisha FC अभी प्रिपेयर है फॉर द आईएसएल? क्योंकि पहले मैच जो हमने देखा है ना, उसको देखते हुए हर Odisha FC के फैन तो नाखुश हैं और बहुत कुछ क्वेश्चन जो है रेज हुआ। अब नेक्स्ट मैच जो है और आगे भी जो मैच है, क्या Odisha FC प्रिपेयर है? क्या Delgado कितने महीने के लिए आउट हैं? सेवियर Gama कितने महीने के लिए आउट है? रॉय कृष्णा क्यों स्ट्राइट you know start नहीं कर रहे हैं? क्या जेरमी और जेरी इन दोनों में कौन स्टार्ट करना चाहिए? क्या रहीम अली अभी टीम पे आए हैं, अभी जस्ट आए हैं, क्या उनको स्टार्ट करना सही है? इसके अलावा क्या रोहित एक एक्सपीरियंस मिडफील्डर अभी पुइटिया के जगह पे चाहिए? और सबसे इम्पोर्टेंट, फॉल, क्या फॉल हो चुके हैं या राइज करेंगे? ये सब जो है आज बात करेंगे। So stay tune till the end of the video and don't forget to subscribe Professor Kalinga. देखिए, पहला क्वेश्चन ये है कि Delgado कितने दिन तक आउट हैं। लग तो ये रहा है कि मोर देन वन मंथ और maybe till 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 November तक तो वो आउट है। अभी रिकवरी के ऊपर डिपेंड करता है कितना अच्छा रिकवर कर रहे हैं, कैसे रिकवर कर रहे हैं, रिहेबिलिटेशन कैसा चल रहा है, but it is gonna take more time. उसके जगह पे रिप्लेसमेंट साइन हो रहा है कि नहीं, उसके ऊपर मैंने वीडियो बना लिया है, go and check it out right now. बहुत बढ़िया बढ़िया पांच अच्छे डिफेंडर मैंने ढूंढा है और बहुत कम खर्चे में आ जाएंगे, फ्यूचर के लिए भी साइनिंग हो सकती है। और एक तो ऐसा प्लेयर जो ईस्ट बंगाल के लिए खेला भी है और मोहन बागान को ऑलमोस्ट रोक दिया था, तो ये सब के बारे में बात किया है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब वो साइन करना है नहीं साइन करना है वो मेरे हाथ में नहीं, आपके हाथ में नहीं है, तो अपने मैनेजमेंट के हाथ में है। अब बात करते हैं क्या सेवियर Gama अवेलेबल है क्या। सेवियर Gama नेक्स्ट मैच के लिए अवेलेबल नहीं है, वो एटलीस्ट दो से तीन मैच के लिए वो आउट है, मिनिमम दो मैच, और वो एक्शन होके तीन मैच तक वो आउट है। इसका ये मतलब सिंपल सिंपल है कि जेरमी और जेरी हमारे दो जे के ऊपर लेफ्ट बैक you know घूम रहा है। क्या जेरमी स्टार्ट करना चाहिए you know ahead of Jerry? मेरे को लग रहा है कि यस, Punjab FC में तो कर सकते हैं, but I am sure Sergio Lobera will not take risk, he will go with Jerry, but Jeremy should be preferable. अब चलते हैं डिफेंस में। M Fall is gonna start, no doubt about it, ये तो कोई डाउट है नहीं इसमें।
एम फोर और गेलो या एम फोर और थोइबा, ये देखने लायक रहेगा। गेलो और एम फोर जब जब भी खेले हैं डिजास्टर हुआ है और आगे जाके ना हो, भगवान के भरोसे चल रहा है। राइट बैक में एम ए रहेंगे, उनका तो बैकअप है ही नहीं by the way, you might be knowing, तंकादर है बाय द वे। अब पुइटिया की परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा कंसर्निंग थी, वो साइड पास कर रहे थे, you know इनसाइड आ रहे थे and you know sending you know left you know back pass कर रहे थे, सो बहुत ही कंसर्निंग परफॉर्मेंस रही है। तो क्या उनके जगह पे अभी टाइम आ चुका है कि रोहित शर्मा, रोहित शर्मा नहीं, रोहित को जो है हमको you know खिलाना चाहिए, ये देखने लायक रहेगा। पुइटिया और रोहित सर, रोहित के बीच में किसको लाना है। अहमद जाओ लाइक डिसेंट परफॉर्मेंस है, he will keep his place. अब बात करते हैं ईसाक तो रहना ही है और आपका you know हुगो रहेगा। अब बात करते हैं राइट साइड में, क्या रहीम अली अभी बहुत जल्दी हम कर रहे हैं क्या? He has to settle in Kalinga, he has to understand the Kalinga, Lobera system, give you know Jerry the chance, not be so you know quick enough to take decision. I think Rahim Ali को बेंच से लाना चाहिए और जेरी को राइट विंग में खिलाना चाहिए। Rahim Ali from the bench will create more impact. दो तीन मैच करो, उसके तो सेटल हो जाएगा, फिर राइट विंग में डालो, मेरे हिसाब से तो है यही है। अब स्ट्राइकर में रॉय कृष्णा खेलना चाहिए, there is no doubt about it. He was the only player was fighting for the batch and he should be starting. आपका क्या राय है कि ये लाइनअप में कोई चेंजेस है क्या? Spirited पंजाब जो कि बहुत ही खतरनाक परफॉर्मेंस दी है केरला ब्लास्टर के अगेंस्ट में, और जिस तरीके से उनकी एक ग्रुप बनी है, उनकी specifically right back and the left back बहुत ही बढ़िया खेल रहे हैं, मिडफील्ड अच्छी है, आप तो अटैकिंग में तो आपको जानते ही हैं, बट हाँ बिकॉज ऑफ राहुल केपीज वो इंसिडेंट के वजह से उनकी मेन प्लेयर जो है अभी बाहर रहेंगे, तो but still Punjab FC looks very bright and वो हम घर पे खेल रहे हैं, मजाक नहीं है गाइस। मेरा प्रिडिक्शन बहुत सिंपल है यहाँ पे, Odisha draw against Punjab FC. Last time भी बाय द वे मैंने ड्रॉ का ही प्रेडिक्शन किया था, उसके बाद रिजल्ट तो आपको ही पता ही है। Thank you, that's for today. जय जगन्नाथ।